जब आप ट्रेन में सफर करते हैं तो आपने सुना होगा कि ट्रेन से बार बार होरन की आमा जाती है साथ ही कई बार स्टेशन पर खड़ी ट्रेन में भी होरन बजाई जाते हैं कभी आपने सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है अगर नहीं तो हम आपको बता देते हैं कि ट्रेन के इस होरन का अलग-अलग मतलब होता है और अब जान लीजिए कि इस होरन का क्या-क्या मतलब होता है दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा लें जिससे की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सेयर करना ना भूले तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं ट्रेन में 11 तरह के होरन बजते हैं जो की इस परकार है अगर आपको कभी एक बार छोटे होरन की आवाज सुनाई दे तो इसका मतलब है कि ट्रेन यार्ड में धुलाई और सफाई के लिए जाने को तयार है जहां से वह अपनी अगली यात्रा पर रवाना होगी नमबर दो दो छोटे होरन इसका मतलब होता है कि ट्रेन यात्रा के लिए तयार है ट्रेन का ड्राइवर इसके जरिये गार्ड को संकेत देता है कि वह ट्रेन को यात्रा सुरू करने के लिए रेलवे सिगनल दे नमबर तीन, तीन छोटे होर्न, यह एमरजेंसी की स्थीती में बजाये जाता है और इसका मतलब है कि ट्रेन के ड्राइवर का इंजन से कंट्रोल खतम हो गया है और गार्ड वैक्यूम ब्रेक को तुरंत खीचे, आपको बता दे कि यह बहुत कम इस्तेमाल में लिया जाता है नमबर चार, चार छोटे होर्न, यह ट्रेन में तकनिकी खराबी का संकेत है और इसका मतलब ट्रेन आगे नहीं जाएगी नमबर पाँच, एक लंबा और एक छोटा होर्न, इसका मतलब होता है कि ट्रेन का ड्राइवर इंजन को सुरू करने से पहले गार्ड को ब्रेक पाइप सिस्टम सेट करने के लिए सिगनल दे रहा है इस होर्ण से ट्रेन का ड्राइबर गार्ड को इंजन का कंट्रोल लेने के लिए संकेत देता है अगर आपके सामने ये होर्ण बजे तो आप समझ जाएं कि अभी यह ट्रेनी स्टेशन पर नहीं रुखेगी नमबर आठ दो बारुक रुक कर होर्ण ये होर्ण रेलवे क्रोसिंग के बाद पास बजाये जाता है ताकि वहाँ खड़े लोगों को संकेत मिले और वे रेलवे लाइन से दूर हट जाएं नमबर नव दो लंबे और एक छोटा होर्ण इसका मतलब होता है कि ट्रेन ट्रैक बदल रही है नमबर दस दो छोटे और एक लंबा होर्ण इसका मतलब होता है कि किसी यातरी ने ट्रेन की चैन खीची है या गार्ड ने वैक्यूम ब्रेक खीचा है नमबर ग्यारा, छे बार छोटे होर्न इसका मतलब होता है कि ट्रेन किसी मुसीबत में फस गई है आपको हमारे द्वरदी गई जानकारी कैसी लगी? कमेंट सेक्षन में लिखना न भूले जै हिंद